दोस्तों, Target Study IQ channel पर मैं सौरभ गुप्ता आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक चीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर टॉपिक वाइज current affairs भी बनाए जा रहे हैं। अगर आपके पास में नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो आपका लॉस हो रहा होगा। जल्दी से बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और चैनल पर जाकर रेगुलर बेसिस पर चेक भी करते रहें, आपको सारे वीडियोस वहां पर मिल जाएंगे। पूरे जोश और उम्मीद के साथ में शुरू करते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न, क्योंकि अगर आखिरी तक आपकी जोश और उम्मीद जिंदा है तो आपका सिलेक्शन होना तय है। क्वेश्चन बनेगा कि जापान देश के जापान देश के अगले प्रधानमंत्री के पद के लिए किसने चुनाव जीत लिया है? तो हाल ही में जापान में प्रधानमंत्री पद के लिए इलेक्शन हुआ था, जिसके वजह से वहाँ पर जापान के जो अगले प्रधानमंत्री का पद है वो जीत लिया है Fumio Kishida. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनसे पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे जापान का, जापान के आ, आपको याद होगा उनका नाम था योशिहिदे सुगा। योशिहिदे सुगा ये जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं और इनका कार्यकाल पिछले साल सितंबर में इनको जापान का नया प्रधानमंत्री बनाया गया था और इनका कार्यकाल मात्र एक साल के लिए चल पाया, मात्र एक साल के लिए इनका कार्यकाल चल पाया और फाइनली इन्होंने रिज़ाइन दे दिया और अगले जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो बनाए गए हैं फुमियो किशिदा को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में जापान के शहर टोक्यो में ओलंपिक्स भी ऑर्गेनाइज किए गए हैं, तो दोनों वजह से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि जापान इस समय बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक बार नाम अच्छे से देख लें, किशिदा। इनमें से एक चीज़ आप याद रख लीजिएगा, या तो फुमियो या फिर किशिदा। तो हम लोग किशिदा याद रख लेते हैं। तो फुमियो किशिदा का फोटो देख सकते हैं, जिनको हाल ही में जापान देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। साथ ही साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं breaking news, Japan's next PM former FM, यानी कि पहले ये वहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे और अब इन्होंने वहाँ के प्रधानमंत्री पद का चुनाव जीत लिया है। अब हम लोग दोस्तों जापान देश के बारे में बात करते हैं। तो जापान देश की जो कैपिटल है, जापान देश की जो कैपिटल है वो है टोक्यो और वहाँ की करेंसी का नाम है जापानीज येन। जापानीज येन वहाँ की करेंसी है। अब इसके अलावा यहाँ पर जापान देश से संबंधित दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। मैं आपको जब क्वेश्चंस करवाऊंगा तो आप वाकई विश्वास मानोगे कि सर जापान देश के ये क्वेश्चंस तो एग्जाम के लिए वाकई बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो देखो क्या क्या इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इंपॉर्टेंट ना लगे तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो और रीज़न भी बता सकते हो। तो पहला देखो पॉइंट क्या है, पिछले हफ्ते की बात है कि जापान देश की दो ट्विन सिस्टर, ठीक है, जुड़वा बहनें, जापान देश की दो जुड़वा बहनें थीं जिनको हाल ही में सबसे ज़्यादा उम्र दराज जुड़वा बहनें होने का रिकॉर्ड की वजह से गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में उनको शामिल किया गया है। तो ये दोनों बहनें किस देश की हैं? दोनों ही जापान देश की हैं। दोनों का फ़ोटो दिखा देता हूँ। ये दो बहनें हैं जो जिनको जिनकी इस समय उम्र है 107 वर्ष और दोनों जुड़वा बहनें हैं और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा उम्र दराज बहनें होने का जो रिकॉर्ड है ये इन्होंने हाल ही में बना दिया है। गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड की तरफ से इनको ये सील्ड भी दी गई है। तो इसमें आप देख सकते हो साफ साफ सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इन बहनों का नाम है उमे उमेनो सुमैयामा, ठीक है, और क्यूम क्यूम, ठीक है, कोडमा। इन ये इन दोनों का नाम है। ये आपको सिर्फ देश का नाम याद रखना है, नाम नहीं पूछा जाएगा। आधिकारिक तौर पर इनको सबसे बुजुर्ग यानी कि 107 वर्ष पूरे करने पर गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया है। पहला तो ये पॉइंट हो गया। दूसरा, जापान से लेकर एक क्वेश्चन बनेगा। अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक्स आयोजित किए गए हैं और इस बार टोक्यो ओलंपिक्स में स्केटिंग को पहली बार शामिल किया गया था। तो एक स्केटिंग कंपटीशन आयोजित किया गया था, प्रतियोगिता हुई थी। उस प्रतियोगिता में जो पहला इसका गोल्ड था वो जापान देश के ही एक खिलाड़ी जिसका नाम है यूटो होरीगोम, यूटो होरीगोम, ठीक है, तो यूटो होरीगोम, तो जापान देश के जो खिलाड़ी हैं यूटो होरीगोम, उनको इसमें गोल्ड मेडल मिला था। किसमें? स्केटबोर्ड प्रतियोगिता में। तो ये वाला पॉइंट भी आपको अच्छे से याद रखना है। फिर उसके बाद में आ जाता है कि जापान देश का एक अवार्ड जिसका नाम है फुकुओका, फुकुओका ग्रांड प्राइस, ठीक है, ये जो फुकुओका ग्रांड प्राइस है ये एक जर्नलिस्ट जिसका नाम है पी साईनाथ, पी साईनाथ को प्रदान किया गया है। तो भारत के जर्नलिस्ट पी साईनाथ, इनका फोटो देख सकते हैं। मैं आपको ये क्वेश्चन पहले भी करवा चुका हूँ, बस चूंकि जापान की बात आई है तो इसको रिकॉल करवा रहा हूँ। तो भारत के जर्नलिस्ट पी साईनाथ को जापान देश का फुकुओका ग्रैंड प्राइज जो है वो दिया गया है। इसके अलावा एक और है जापान देश का एक अवार्ड जिसका नाम है order of the rising sun, order of the rising sun, ये दिया गया है श्यामला गणेश को। Order of the rising sun Shyamala Ganesh को प्रदान किया गया है। जापान देश का ये जो order of the rising sun है ये श्यामला गणेश को दिया गया है। यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं श्यामला गणेश का, जिनको जापान का order of the rising sun award जो है दिया गया है। ये जापानी कल्चर की शिक्षिका हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया था। ये क्वेश्चन भी जापान देश का ही बनेगा। अभी इसके अलावा भारत में एक अभियान, एक प्रोग्राम चल रहा था, एक मिनी मिनी जापान डेवलप करने का भारत में एक आ, कह सकते हो अभियान चल रहा था। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने जापानी स्टाइल का जापानी स्टाइल का जेन गार्डन जेन गार्डन और कैजन एकेडमी कैजन एकेडमी को अहमदाबाद Ahmedabad management association AMA के कैंपस अहमदाबाद में शुरू किया है। तो ये आप देख सकते हैं एक गार्डन है और दूसरा काइजन एकेडमी है। ये आप देख सकते हैं, ये देखने में बिल्कुल जापान के जैसा लग रहा है, लेकिन ये एक्चुअल में इंडिया में बना है। ठीक है, तो मिनी जापान भारत के अंदर में कहाँ पर बनाया जा रहा है? आंसर हो जाएगा गुजरात में बनाया जा रहा है। गुजरात के अहमदाबाद में मिनी जापान बनाने के लिए काइजन एकेडमी और आपका देखिए जेन गार्डन और Kaizen academy Ahmedabad management association campus में इसको शुरू किया जा रहा है। तो इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं। ये सारे क्वेश्चन हो गए जापान के। तो जापान का देखिए यहाँ पर हमारे समझने पैटर्न को समझिए। जितने भी लोग पहली बार हमारे वीडियोस को देख रहे हैं वो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत ही क्वालिटी तरीके से आपको पढ़ाया जाता है। ठीक है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, उससे प्रोत्साहन मिलता है। देखिए जापान का क्वेश्चन तो ज, तो जापान के बारे में सारे पॉइंट अगर आपने एक ही जगह पढ़ लिए तो गलती होने के चांसेस आपको नहीं रहेंगे। फिर उसके बाद में क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पर चलने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा कि आपके रिसेंट में सभी एग्ज़ाम पास में आ रहे हैं, जनवरी से लेकर पूरा अगस्त तक का जो पीडीएफ है उसके डाउन खरीदने के लिंक, बाई करने के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, वहां से जाकर आप उन्हें बाई कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भारत सरकार ने किस राज्य में परशुराम कुंड परशुराम कुंड विकसित करने का काम शुरू कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा कि भगवान परशुराम कुंड जो है ये पहले से बना था, लेकिन अब इसको डेवलप करके एक तीर्थ स्थान के रूप में डेवलप किया किया जाना है। और परशुराम कुंड जो है ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, जिसके डेवलपमेंट का काम हाल ही में भारत सरकार के द्वारा शुरू कर दिया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं परशुराम कुंड जो है इसको अरुणाचल प्रदेश में विकसित किया जाएगा। इसका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही साथ में इसको किस नदी के मुहाने पर बनाया जा रहा है, तो ये लोहित नदी, अरुणाचल प्रदेश की जो लोहित रिवर है, लोहित रिवर उसकी निचली पहुंच में इसको बनाया जा रहा है और ये ब्रह्मपुत्र पठार पर इसको डेवलप किया जा रहा है, ब्रह्मपुत्र पठार पर इसको डेवलप किया जा रहा है। अरुणाचल प्रदेश के बारे में अगर हम लोग डिस्कस करें तो अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है पेमा खांडू और अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का नाम है बी डी मिश्रा। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, आपको एग्जाम में मदद करेंगी।
फिर उसके बाद में current affairs के अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चल रहे हैं। आपको दोस्तों बताना चाहूँगा कि रिसेंट में चाहे यूपी हो या फिर इंडिया लेवल पर बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो कि रिसेंट में होने वाले हैं। जैसे कि यूपी में यूपीएसआई होने वाला है, आर ओ ए आर ओ का एग्ज़ाम भी किसी भी वक्त अनाउंस हो सकता है, uplekhpal की वैकेंसीज भी आने वाली हैं, साथ ही साथ में यूपी कांस्टेबल में पच्चीस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज हैं वो भी आने वाला है। यूपी टीईटी का फॉर्म अनाउंस हो चुका है, चार अक्टूबर से ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी इसका रिलीज़ कर दिया जाएगा, ठीक है। और अगर हम लोग वैसे बात करें तो एसएससी के एग्ज़ाम्स देखें तो ssc gd हो गया, एसएससी MTS का तो एग्ज़ाम डेट भी आ गया है, Group-D हो गया, NTPC का सीबीटी टू हो गया, MTS हो गया। ये सभी एग्ज़ाम्स अभी इस समय चल रहे हैं और बहुत ही जल्दी एग्ज़ाम हो जाएंगे सभी। तैयारी को ज़बरदस्त रखना, अदरवाइज़ आप किसी भी एरिया में लैग कर जाओगे। क्वेश्चन होगा कि सितंबर 2021 में स्वच्छ सुरक स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के सातवें संस्करण को रिलीज़ किया गया है, इसकी थीम क्या है? तो अभी हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 का जो सातवां संस्करण है इसको रिलीज़ कर दिया गया है और इसकी थीम हो जाएगी प्यूपल फर्स्ट। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसकी थीम है प्यूपल फर्स्ट, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं आज़ादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव को बनाने के दौरान ये स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के इस डेटा को रिलीज़ कर दिया गया है और इसका जो थीम है इस वर्ष के लिए वो है प्यूपल फर्स्ट। ये इसका सातवां संस्करण है जिसको हाल ही में किसके द्वारा रिलीज़ किया गया है, ये चीज़ भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो व्यक्ति इसको रिलीज़ कर रहे हैं इनका नाम आपको याद है, कमेंट करके बताइएगा इनका नाम क्या है। तो चलिए आपको बता देते हैं, ये है केंद्रीय मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी। ये कौन है? ये आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय को संभालते हैं। इनके द्वारा ही सातवां संस्करण रिलीज़ किया गया है इस स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 का, ठीक है। तो इसका बाईस सातवां संस्करण हाल ही में रिलीज़ किया गया है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसको आप लोग एग्ज़ाम के लिए तैयार रखेंगे। क्वेश्चन बनेगा कि वर्ष 2021 के लिए ईयर टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार कितने लोगों को प्रदान किया गया है? तो वर्ष 2021 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है ये कुल 11 लोगों के लिए, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, कुल 11 लोगों को प्रदान किया जाएगा। आ, मैंने आपको कल भी एक चीज़ बताई थी कि हाल ही में 26 सितंबर को सीएसआईआर जो है वो अपनी फाउंडेशन की 80वीं स्थापना दिवस मना रहा है। सीएसआईआर के फाउंडेशन के 80 वर्ष पूरे हो गए हैं और उसी के अवसर पर सीएसआईआर के द्वारा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कारों की घोषणा करी गई थी, जिसमें कि इस वर्ष 11 लोगों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे।
क्वेश्चन बनेगा, अगला शानदार प्रश्न बनेगा कि किस दिन को विश्व हृदय दिवस, वर्ल्ड हार्ट डे के रूप में मनाया जाता है? तो every year twenty ninth of September, twenty ninth of September को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे, विश्व हार्ट डे के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो लिखा है साफ साफ सितंबर twenty nine world heart day, heart day मनाया जाता है। वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम है, <coughs> वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम है वो है use heart to connect, use heart to connect. ये वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का थीम हो जाएगा। फिर उसके बाद में आता है एक और शानदार सा इंपॉर्टेंट डेज क्वेश्चन बनेगा कि खाद्य हानि और अपशिष्ट के बारे में जागरूकता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यानी कि international day of awareness of food loss and waste प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल ये दिवस भी 29 सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हर साल 29 सितंबर को international day of international day of awareness of food loss and waste, यानी कि जो हम खाने की बर्बादी करते हैं, भोजन जो बर्बाद करते हैं, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस हर साल 29 सितंबर को मनाया जाता है। अगर हम बात करें वर्ष 2021 के लिए इस दिवस की थीम क्या होगी, तो वर्ष 2021 के लिए जो इस दिवस की थीम होगी वो होगी stop food loss and waste for the people for the planet. ये इसका वर्ष 2021 के लिए थीम हो जाएगा। आपको अभी रिसेंट में जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें थीम वाले दिवस बहुत पूछे जाते हैं, उसके लिए आपको याद रखना है। चलिए Current Affairs के अगले क्वेश्चन में बनेगा कि आईपीएल में किसी एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो आंसर हो जाएगा इसका रोहित शर्मा ने ऐसा ये मुकाम हासिल कर लिया है। किसी एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने, यानी कि सबसे ज़्यादा रन बनाने का जो खिताब है वो रोहित शर्मा ने तोड़ दिया है। रोहित शर्मा को ये उपाधि मिली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी एक खिलाड़ी के द्वारा 1000 रन बनाने वाले में रोहित शर्मा पहले स्थान पर हैं, इनसे पीछे हैं डेविड वार्नर और फिर आता है विराट कोहली का नाम। रोहित शर्मा ने किस देश के खिलाफ, किस टीम के खिलाफ 1000 रन आईपीएल में बनाए हैं? तो आंसर हो जाएगा कोलकाता नाइट राइडर्स। तो केकेआर के खिलाफ उन्होंने ये कारनामा किया है।
क्वेश्चन बनेगा कि सितंबर 2021 में, सितंबर 2021 में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी कि PTI, press trust of India PTI के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो एक बार फिर से अवीक सरकार को ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से अवीक सरकार को ऑप्शन नंबर ए, एक बार फिर से अवीक सरकार को पीटीआई का press trust of India, PTI press trust of India का जो अध्यक्ष है बना दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं अवीक सरकार का, जिनको हाल ही में पीटीआई का नया अध्यक्ष बना दिया गया है। अब इसमें देखो बाकी के जो ऑप्शंस हम देख रहे हैं, जैसे कि देवव्रत मुखर्जी, राजीव बंसल, राजीव अग्रवाल, ये सब कौन है, इनके बारे में भी देख लेते हैं। तो अदर ऑप्शंस में देखें तो जो पहला, जो बी ऑप्शन है देवव्रत मुखर्जी, ये आपके हैं ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशंस के अध्यक्ष, ये उसके अध्यक्ष हैं। राजीव बंसल कौन है? ये नागरिक उड्डयन मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन में सचिव बनाए गए हैं। साथ ही साथ में ये पहले से एयर इंडिया के प्रमुख भी हैं। फिर तीसरा नाम है आपका राजीव अग्रवाल। तो राजीव अग्रवाल कौन है? इनको हाल ही में फेसबुक के डायरेक्टर ऑफ पब्लिक पॉलिसी के हेड अपॉइंट किया गया है। तो ये भी बनाया गया है, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। दोस्तों एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, सभी का एक बहुत ही पुराना पेट क्वेश्चन था कि राइडर कप किस खेल से संबंधित है। तो राइडर जो है ये एक तरीके से गोल्फ टूर्नामेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा, क्वेश्चन बनेगा कि Ryder cup, Ryder cup golf tournament किस देश ने जीत लिया है? तो हाल ही में अमेरिका ने यूरोप को हराकर, यूरोप को हराकर अमेरिका ने राइडर कप गोल्फ टूर्नामेंट को जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अमेरिका ने हाल ही में गोल्फ का राइडर कप अपने नाम कर लिया है। इसके बाद में क्वेश्चन बनेगा कि वर्ल्ड टूरिज्म डे, विश्व पर्यटन दिवस, वर्ल्ड टूरिज्म डे यानी कि विश्व पर्यटन दिवस प्रति वर्ष किस दिन, प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? So guys every year, every year twenty seventh of September, हर साल 27 सितंबर को, 27 सितंबर, हर साल 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। वर्ल्ड टूरिज्म डे हर साल आपका ये दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम है वो हो जाएगा टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ, ये इसका 2021 के लिए थीम हो जाएगा।
अब दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताएंगे। साथ ही साथ में आपको दो तीन काम करने हैं, जिसको हमारा जो जनवरी से लेकर अगस्त तक का पीडीएफ है वो लेना है, वो जल्दी से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। साथ ही साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी करें।